कहाँ से आए हैं और क्या सोच के आए थे?
हम लोग डाल्टनगंज से आए हुए हैं।
हम्म।
तो हम लोग आए थे बेतला नेशनल पार्क ही घूमने।
हाँ, तो यहाँ क्या नेशनल पार्क मिला कि कि जंगल वंगल मिला?
बट मतलब ये क्या बस नहीं देखिए क्या है कि हमारा दुर्भाग्य है कि मतलब यहाँ सिर्फ जो फोटो में आप देख पा रहे हैं ना, बस वही आप देख पा रहे हैं।
<laughs> हाँ। हाँ।
उसके बाद यहाँ दस ठो हिरन है, वो हम लोग उन्नीस सौ तिरानवे में जन्म हुआ, उसके बाद जो वही दस हिरन जो देखते आ रहे हैं वही हिरन आपको वही दिखेगा।
हाँ। हाँ। हाँ, अभी भी वही है। <laughs>
उसी का बाल बच्चा अगर हुआ होगा तो होगा, नहीं तो अंदर कुछ नहीं है, सब सुनसान है।
हाँ, जो है वही है। हाँ,
तो
अगर ये पार्क जो है अदर स्टेट में रहता, आप बाहर गए हैं कि नहीं घूमने कहीं?
का ये पार्क एक्चुअली देखिए क्या है, अगर ये कहीं और रहता jharkhand के अलावा तो इसमें काफ़ी टूरिस्ट लोग आए हुए थे, काफ़ी डेवलपमेंट हो चुका होता, एरिया डेवलप होता।
हर जगह पर गए होंगे। हम्म। डेवलपमेंट होता, टूरिस्ट लोग आते, एरिया भी डेवलपमेंट होता।
लेकिन अगर आप अगल बगल देखेंगे तो सिर्फ मुर्गा मीट बनने के अलावा यहाँ और कोई डेवलपमेंट नहीं है।
हम्म। और कुछ नहीं है।
अगर आप सोचे कि यहाँ बढ़िया हमको कहीं कुछ मिले, कहीं कुछ नहीं है।
<laughs> हाँ हाँ।
बस लोग आते हैं, मुर्गा खाते हैं, अगल बगल आएंगे, फोटो खिंचवाएंगे और वापस चले जाएंगे।
हाँ हाँ। हम्म।
तो ये दुर्भाग्य है हमारा।
चले जाएंगे। देखिए, फोटो खिंचवाने के लिए आपको सामने में जो है दो बड़ा बड़ा एलिफेंट हाथी नजर आ रहा होगा, लेकिन वो हाथी सिर्फ फोटो खिंचवाने के लिए, लेकिन हकीकत में अंदर में आप जाएंगे तो शायद आपका किस्मत अच्छा रहा तो मिल जाएगा। इधर देखिएगा, आपको बच्चे लोग कुछ खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन ये बच्चे लोग जो है जो खेल रहे हैं वहाँ के अगर अगल बगल की स्थिति देखेंगे तो पूरा माहौल जो है आपको ख़राब नज़र आएगा। गंदगी जो है पूरा फैला हुआ है, लेकिन कोई भी प्रबंधक द्वारा जो है इस पे के ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। हालांकि जिस हिसाब से ये पार्क है, ये पार्क का अगर डेवलपमेंट होता तो उम्मीद करते हैं अगल बगल की जो भी अगल बगल की राज्य है वहाँ से भी लोग जो है हमारा ये jharkhand में आते हैं और इसको जो है जो जो है ऐसी ऐसी इंटरनेशनल पार्क को भी डेवलपमेंट नहीं कर रही है।
देखने लायक।
और कहीं ना कहीं ऐसे अगर पार्क को डेवलपमेंट नहीं होगा तो हमारा jharkhand जो है कभी भी विकास नहीं होगा। और ये विकास का जो है नैया आप साफ तौर पर देख पा रहे हो कि इस हिसाब से नैया बह रहा है। एक भाई साहब हैं, सेल्फी ले रहे हैं और बड़ा स्मार्ट लग रहे हैं। कहाँ से आए हैं?
उनसे पूछिए, उनसे।
कहाँ से आए हैं आप ही बता दीजिए ना।
रेडमा से।
रेडमा से, डाल्टनगंज से।
हाँ हाँ।
क्या क्या सोच के आए थे और यहाँ क्या मिला?
घूम घूमने आए हैं।
घू-, क्या सोच के आए थे घूमने?
आए थे कि जानवर वगैरह दिखेगा।
अच्छा, पहले कभी आए थे?
हाँ, पहले बहुत बार आ चुके हैं।
अच्छा, बहुत बार आ चुके हैं। क्या कुछ बताइए, कैसा पार्क होना चाहिए?
पार्क तो अच्छा ही है।
अच्छा, jharkhand से बाहर में आप कहीं पार्क में गए कभी?
हाँ, बहुत सारे पार्क्स में गए हैं।
कैसा वहाँ का माहौल मिलता है?
वहाँ भी अच्छा ही होता है।
इससे अच्छा होता है कि ख़राब होता है?
जानवर यहाँ पे।
चल चलिए, आइए आइए आइए। आ, क्या लग रहा है अगर ये पार्क जो है इसका डेवलपमेंट किया जाता तो इसका रूपरेखा कैसा होता?
इसका रूपरेखा बहुत ही अच्छा होता है।
हम्म
ये पार्क जो है ना, जैसे आप देख लीजिए कि नेशनल पार्क जितना भी होता है, बाहर में हम लोग रहे हैं, महाराष्ट्र में रहे हैं, मुंबई में रहे हैं, ये बैंगलोर में रहा है, कोई भी नेशनल पार्क आप जाके देखिए, टूरिस्ट लोग एकदम भरा हुआ रहता है नेशनल पार्क में।
हम्म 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 हम्म
यहाँ देख लीजिए केवल बच्चा बच्चा आया हुआ है, केवल घूम रहा है, कोई टूरिस्ट नहीं है।
हम्म हम्म
हम अपने भांजा को लेके आए थे नेशनल पार्क घुमाने के लिए कि जानवर होगा, जानवर लेके गए, मेरा भांजा सो गया।
हम्म हम्म हम्म।
केवल अंदर जाके केवल क्या है, गाइड लोग आपको दिखेगा, बोलेगा बंदर, गाइड लोग दिखेगा केवल बोलेगा ये देखिए बाघ
हाँ बंदर वंदर मिलेगा। हाँ हाँ
निशान है, गुजरे हैं,
यहाँ से गए हैं, बाघ का
गए हैं।
पानी पिए हैं,
निशान है, केवल पानी पिए
हाँ।
हाथी यहाँ पानी पीने आता है,
होंगे, हाथी यहाँ पानी पीने आता होगा, बस निशान देखिए और समझ जाइए कि नेशनल पार्क के अंदर हाथी है, बाघ है।
हाँ हाँ। हाथी है, बाघ है,
लेकिन देखने के लिए आपको केवल बंदर मिलेगा, वो भी एक आध गो नहीं मिले, मिला तो मिला, नहीं मिला तो नहीं मिला,
कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं मिला।
कुछ नहीं मिलेगा।
माने ये सिर्फ नाम के लिए है।
बस अभी अभी गेट पे घुसते हुए मेरा ब्रिटानिया केक लूट लिया बंदर।
नाम के लिए है, बताइए।
चलिए वो, वो तो अच्छी बात है, वो इस पर इस पर नहीं था।
वो ठीक अच्छी बात है कि हम लोग को अच्छा लगा कि कम से कम बंदर तो नज़दीक से मिला देखने के लिए, और कुछ मिल नहीं रहा था, कम से कम बंदर
हाँ
लेकिन हम लोग को अच्छा लगा कि आप लोग न्यूज़ चैनल से आए हैं, थोड़ा इसको हाईलाइट कीजिए, ट्रेंडिंग में लाइए, थोड़ा डेवलपमेंट हो, latehar dc और बाकी सब लोगों का नज़र जाए इस पे,
तो मिला, अच्छा लगा। हाँ ये अच्छी बात है ताकि कुछ डेवलपमेंट हो पाए।
हम्म।
और कुछ डेवलपमेंट हो पाए।
jharkhand के सरकार का कि डेवलपमेंट हो।
अच्छा, ये पहले पलामू में डाल्टनगंज में आता था ना, लेकिन अभी जो है latehar में कर दिया।
पलामू में आता था, हाँ पहले पलामू में, अब latehar के अंदर है, अब latehar के अंदर आता है,
हम्म, फिर भी कोई बदलाव नहीं हुआ।
कोई बदलाव नहीं है,
जब चेंज होता है, जगह का चेंज होता है, तो उम्मीद ये किया जाता है कि ये क्षेत्र का जो भी महोदय लोग हैं, जो बड़े-बड़े सिंहासन में बैठते हैं, उनके अंदर पावर नहीं है, इसलिए एरिया को बांट दिया जाता है। लेकिन जब एरिया बांट भी गया, latehar में भी चला गया, तो वहाँ का भी जो सिंहासन में बैठने वाला जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं, सिर्फ कहीं ना कहीं खोखलेबाजी ही करते हैं।
कोई बदलाव नहीं आया।
और यही खोखलेबाजी हम आपको दिखाने का कोशिश करेंगे। शायद हमें लग रहा है साल दो साल में कभी झाड़ू पोछा अगर लग जाता हो तो कहीं ना कहीं betla park का वो किस्मत आप समझिए, अन्यथा फिर यहाँ पर जो गंदगी है, गंदगी का माहौल जो है चारों साइड में पड़ा हुआ है। हालांकि थोड़ा सा हम और इसका विकास जो है आपको हम नज़दीकी से हम आपको दिखा दें, क्योंकि काफ़ी दूर से जो है बच्चे लोग यहाँ पर खेलने आते हैं, मनोरंजन करने आते हैं, और उसका मनोरंजन का पाठ जो है यहाँ देखिए इस हिसाब से है। इस पर जो है बच्चे लोग खेलेंगे और आगे का हिस्सा जो है जब ये धड़ाम मारी गिरेंगे तो किस हिसाब से उनको चोट आएगा, और कहीं ना कहीं ये डायरेक्ट यहाँ से जो है हॉस्पिटल में ही उनको लेके जाना पड़ेगा। ये देखिए बच्चों लोगों का खेलने का सुविधा है, जो अगर कह लिया जाए साफ लफ्जों पर तो कोई व्यवस्था नहीं है। जिस हिसाब से ये पार्क है और जिस उम्मीद से ये पार्क बनाया गया था, उसका कहीं ना कहीं ये सारा चीज़ आपको खोखलेबाजी आपको मिलेगा। ना पार्क की व्यवस्था है, ना बैठने की व्यवस्था है, कुछ भी व्यवस्था नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो है इंटरनेशनल पार्क है, और इसी पार्क पर जो है लाखों करोड़ रुपया का फंड आता होगा। और ये फंड जो है कहाँ जाता है, ये कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए बच्चे लोगों का खेलने के लिए झूला लगाया गया है, लेकिन ये बच्चे लोगों का कोई ऐसा व्यवस्था नहीं है, सिर्फ झूला पर बैठ जाइए और ये झूलवा कब गिर जाएगा कोई इसका अता पता भी नहीं है। आप देख पा रहे होंगे कितना दिन से ये जो है किस हिसाब से ये जर्जर स्थिति में लगा हुआ है। इधर बच्चे लोग जो है खेल रहे हैं, लेकिन जो खेल रहे हैं वहाँ का भी आसपास का देखेंगे तो कोई साफ सफाई आपको नहीं मिलेगा। हालांकि यहाँ की सरकार से और यहाँ के जो भी उपायुक्त महोदय हैं जो खास तौर पर जो है इस पर नज़र रख सकते हैं, उनसे निवेदन करना चाहेंगे, आपका क्षेत्र का चीज़ है, आप डेवलपमेंट कीजिए और तब यहाँ पर देखिएगा टूरिस्ट जो है देश विदेश से भी लोग आएंगे। अगर देश विदेश से नहीं आएंगे तो आसपास के राज्य के लोग ज़रूर आएंगे।